और जोदपूर में कुछ दिन पहली ब्यूटीशियन महिला की हत्या के मामले में मुख्यारों पी नहीं पकले जाने पर आज वीर तेजाजी मंदर पर भिविनिस अंस्थानों नहीं धन्र प्रदशन किया। इसके साथ कई व्यक्तियों को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है। जो मुख्यारोपी है उसके पीछे भी टीम लगी भी है। कुछ हमारे पास में हतकुन साक्षया हैं इसके लोकेशन के बारे में। चार-चार टीमें पिल्कुल ग्राउंड पर हैं जो राज्ये के अंदर राज के बाहर दविश दे रही है। इसके अंदर उनके सामने जो पडोसी है, दुकान उनकी सामने है। कोई मंजू नाम की मैला भी है, कोई सुनिता नाम की मैला भी है। उनके कहने से वो गए हैं। उसके बाद आगे टैक्सी में उनको बोला कि कार में बैठो आप। कार में वो बैठे नहीं, कहने ही मैं मेरी टैक्सी से चलूँगी। टेक्सी वाड़ा वहां पे छोड़ने के बाद सूत्रों के इसाब से उसकी वज़े से इन लोगों को परिवार को पता चला है कि वही इसको कहा उतारा गया है तो इस तरीके से मैला को बगला कर बुला कर और आप निर्मम हत्या करके क्या जताना चाहते हूं जाए और उसकी तया तक जाए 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 इसमा इंसाब घिलाए जाए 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 जो जो दरिंदी है ऐसा तो कभी नीवा जो उत्पुर के कियास में इस परकार से मारने के बाद भी 6-6 टुकड़ों में और यह पहले से योजना थी उसकी पहले से योजना थी और 10-6 टुकड़ों में उन्होंने किया यह इतियास में बेली बार हुआ है आप लोग एरान होंगे कि वीर्देजा मंदिर के अंदर दरना कैसा है तो दरना इसलिए है कि सरकार की तानासा ही है जो हमें मोर्चरी के पासम बैठने ने दिया एमस्वें बोड़ी रखके पूरे ऑस्पिटल को लोग कर दिया और चौबीस गंटे अभी मतलब इस गटना का जो मुगतमा दर्ज हुआ उसके चौबीस गंटे के बीदने के बाद में पुलिस ये बता पाई टैक्सी में गई है अगले चौबीस गंटों में जो अनिता ज पूरी के अजबेंट है उन्होंने जाके टैक्सी नहीं